पंजाब में चुनावों के मद्देनजर नवजोत सिंह सिद्धू का एक्शन मोड ऑन हो गया है और उन्होंने आने वाले पांच सालों में पंजाब की काया पलट करने का दावा भी किया है। जी हां, पंजाब प्रदेश कांग्रेस कमेटी के प्रधान नवजोत सिंह सिद्धू ने मंगलवार को लुधियाना के सर्किट हाउस में आने वाले पांच साल की कार्य योजना रखी। उन्होंने कहा कि 2022 में कांग्रेस की सरकार बनने के बाद इन सभी कार्य योजनाओं पर काम किया जाएगा। साथ ही उन्होंने कहा कि वो आने वाले पांच साल में पंजाब को पूरी तरह से बदल देंगे। ये कार्य योजना उनकी तो है ही, साथ ही साथ ये पूरे पंजाब कांग्रेस, Rahul Gandhi, सोनिया गांधी और प्रियंका गांधी की कार्य योजना भी है। सिद्धू मंगलवार को स्थानीय सर्किट हाउस में पार्षदों के साथ मीटिंग करने के लिए पहुंचे थे ताकि आने वाले चुनाव में लुधियाना की सीटों पर काबिज होने की तैयारी की जा सके। इस दौरान उनके साथ कैबिनेट मंत्री भारत भूषण आशु, विधायक सुरिंदर डावर, मेयर बलकार सिंह संधू और जिला कांग्रेस प्रधान अश्विनी शर्मा मौजूद रहे। पंजाब कांग्रेस के प्रधान नवजोत सिंह सिद्धू ने बताया कि उन्होंने पूरा खाका तैयार कर रखा है कि पंजाब में पांच साल कैसे और किन-किन कार्य योजनाओं पर काम करना है। ये विजन वो पूरी पंजाब कांग्रेस के साथ मिलकर पूरा करेंगे, जिसमें हर एक कांग्रेसी की मेहनत जुड़ी होगी। सिद्धू ने कहा कि वो जो कह रहे हैं वो वर्तमान तीन महीने के लिए नहीं बल्कि 2022 के बाद की योजना है। उन्होंने यहां तक कह दिया कि पांच सालों में पंजाब को पूरी तरह से बदल दिया जाएगा। इन कार्य योजनाओं से पंजाब का खजाना कभी खाली नहीं होगा। इस दौरान उन्होंने अकाली दल के प्रधान सुखबीर सिंह बादल पर भी तंज कसे। उन्होंने कहा कि 2015 में अकाली भाजपा की सरकार थी तो बिजनेस समिट का प्रोग्राम किया गया, जिसमें कई एमओयू साइन किए गए थे और बात की गई थी कि एक लाख बीस हजार करोड़ का निवेश किया जाएगा, लेकिन बाद में सिर्फ 6000 करोड़ रुपए का ही निवेश हो सका। बाकी निवेशकों ने पंजाब में निवेश ही नहीं किया, यानी कि पांच प्रतिशत लोग भी पंजाब में निवेश नहीं कर सके। उन्होंने कहा कि अब पंजाब ने एक लाख करोड़ के निवेश के एमओयू साइन किए हैं, जिसमें से बावन प्रतिशत निवेश पर काम शुरू भी हो गया है। उद्योगपतियों के साथ मीटिंग में नवजोत सिंह सिद्धू ने कहा कि पंजाब में नया निवेश आने में मुख्य बाधा सिंगल विंडो सिस्टम का ना होना है। एक उद्योग लगाने के लिए 16 से 33 सरकारी क्लियरेंस लेनी पड़ती है, जिसमें निवेशक भाग खड़ा होता है। उन्होंने कहा कि 2022 में उनकी सरकार बनते ही वो सिंगल विंडो सिस्टम को प्रभावी बनाने के साथ डिजिटल पोर्टल बनेगा, जिसमें उद्योगपति पोर्टल पर ही सारी औपचारिकताएं पूरी कर सकेंगे और उन्हें ऑनलाइन क्लियरेंस भी मिल जाएगी। सिद्धू की बातें और दावों से ये तो साफ हो गया है कि वे पंजाब चुनावों में अपनी पकड़ मजबूत बनाने को लेकर पूरी तैयारियों में जुट चुके हैं।